नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल chitrakala classes में। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए नया सेट कराने जा रहे हैं। तो इस सेट में हम आपको एक से लेकर के 125 प्रश्न हल कराएंगे और इसका जो है चार पार्ट में वीडियो आपके लिए आएगा। तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करते चले। यदि आप फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर भी करें। और यदि आपको कोई भी प्रश्न से संबंधित डाउट हो तो आप हमें कमेंट करिएगा, हम उसका आंसर आपको बता देंगे, ठीक है। और आपको जिस भी विषय से संबंधित वीडियो बनवाना है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा, उससे संबंधित हम आप लोगों के लिए वीडियो जल्द लेकर के आएंगे, ठीक है। तो चलिए आज का प्रश्न देख लेते हैं। तो प्रश्न नंबर एक है कि अलेक्जेंडर काल्डर किस रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग भी हमारे साथ कमेंट करते हुए चलें। ऑप्शन देख लीजिए, मूर्तिकार के रूप में, चित्रकार के रूप में, ग्राफिक कलाकार के रूप में, कला इतिहासकार के रूप में। तो अलेक्जेंडर काल्डर को किस रूप में जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, अलेक्जेंडर काल्डर को ग्राफिक कलाकार के रूप में जाना जाता है। अगर बात करें अलेक्जेंडर काल्डर के बारे में तो अलेक्जेंडर काल्डर का जो जन्म है बाईस जुलाई, बाईस जुलाई अट्ठारह सौ अंठानवे ईस्वी को हुआ था और इनकी मृत्यु जो है ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। और अलेक्जेंडर काल्डर को बीसवीं सदी का सबसे महान अमेरिकी कलाकारों में से माना जाता है। उन्होंने काइनेटिक मूर्ति या मोबाइल की एक अग्रणी रूप में जाना जाता है, ठीक है। और इनकी बात करें शिक्षा में तो प्रौद्योगिकी स्टीवन संस्थान न्यूयॉर्क से कला की शिक्षा लिए थे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रसिद्ध टीवी कार्यक्रम सत्यमेव जयते जो नेशनल दूरदर्शन पर स्टार नेटवर्क के साथ अभिनेता व निर्माता आमिर खान के द्वारा प्रसारित किया गया था, किया गया है, का पहला प्रसारण कब हुआ? ठीक है, तो ऑप्शन देख लीजिए, पाँच अगस्त उन्नीस सौ ग्यारह को, छः मई उन्नीस सौ दो हज़ार बारह को और बारह जुलाई दो हज़ार तेरह को, एक जून दो हज़ार चौदह को। तो जो सत्यमेव जयते दूरदर्शन पर आ रहा था और स्टार नेटवर्क के साथ अमेरिकी जो अरे सॉरी अभिनेता व निर्माता आमिर खान के द्वारा प्रसारित किया गया था, इसका पहला प्रसारण कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा आपका बी, ठीक है, छः मई दो हज़ार बारह को हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, रामकिंकर बैज के कला गुरु का नाम क्या है? ऑप्शन देख लीजिए, अवनींद्रनाथ टैगोर, हिरणमय राय चौधरी और नंदलाल बसु और भावेश चंद्र सान्याल। तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, नंदलाल बोस, ठीक है। रामकिंकर बैज के गुरु का नाम है नंदलाल बोस। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, पंडित राज जगन्नाथ किसके दरबार में राजकवि थे? ऑप्शन देखिए, हुमायूं, अकबर, शाहजहां, औरंगजेब। तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, शाहजहां के समय थे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अंतराल को विष्णु धर्मोत्तर पुराण में क्या कहा गया है? तो अंतराल को विष्णु धर्मोत्तर पुराण में क्या कहा गया है? तो ऑप्शन देखिए, स्थान, क्षेत्र, भूमि बंधन और धरातल। तो अंतराल को क्या कहा गया है? भूमि बंधन, ठीक है। तो राइट आंसर होगा आपका सी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कला शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस ग्रंथ में हुआ है? तो ऑप्शन देखिए, रामायण है, नाट्यशास्त्र है, ऋग्वेद है, अथर्ववेद है। तो कला शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसमें किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, ठीक है, ऋग्वेद में किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, जयमंगला में आलेख्य चित्रकला के कितने भेद बताए गए हैं? तो ऑप्शन देखिए, पाँच, आठ, छः, चार। तो इसका राइट आंसर होगा आपका छः, ठीक है। जयमंगला में आलेख्य चित्रकला के कितने भेद हैं? तो छः है, ठीक है। इसका राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट देखिए, महाभारत में राजकुमार अनिरुद्ध का चित्र किसने बनाया था? ऑप्शन देखिए, चित्रलेखा ने, उषा ने, माया ने, सुतनुका ने। तो कमेंट करें आप लोग। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, ठीक है, चित्रलेखा ने बनाया था। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सर्वप्रथम लिपि का जन्म हुआ? ऑप्शन मिस्र में, मेसोपोटामिया में, चीन में, सिंधु में। तो इसका राइट आंसर होगा आपका बी, मेसोपोटामिया में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, किस युग को विश्लेषणात्मक तथा समन्वयात्मक कहा जाता है? किसी युग को, ठीक है। तो ऑप्शन देखिए, प्रभाववाद, अभिव्यंजनावाद, घनवाद, भाववाद। तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, घनवाद, ठीक है। घनवाद को विश्लेषणात्मक और समन्वयात्मक कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, रूप का कातिल कहा जाता है। ऑप्शन देखिए, पाप कलाकारों को, अभिव्यंजनावादी कलाकारों को, घनवादी कलाकारों को, भाववादी कलाकारों को। इसका राइट आंसर होगा आपका सी, घनवादी कलाकारों को रूप का कातिल कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अंडकार मानव शीर्षों का अंकन किसने किया? जिसमें अधिकतर स्त्रियों का अंकन किसने किया? एम एफ हुसैन ने, अमृता शेरगिल ने, रविन्द्रनाथ टैगोर ने, ए वी हैवेल ने।
इसका राइट आंसर होगा आपका सी, रविन्द्रनाथ टैगोर ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, ललित कला अकेदमी नई दिल्ली ने किस वर्ष से अंतर्राष्ट्रीय त्रिवार्षिक त्रिवार्षिकीय प्रदर्शनी का आयोजन शुरू किया? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी से, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी से, उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में, उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। कमेंट करते रहें आप लोग। तो इसका राइट आंसर होगा बी, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में राज्य ललित सॉरी ललित कला अकादमी नई दिल्ली ने अंतर्राष्ट्रीय त्रिवार्षिकीय प्रदर्शनी का आयोजन शुरू किया था उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, किस बात को फ्रायड के मनोवैज्ञानिक मनोविश्लेषण, ठीक है, किस बात फ्रायड के मनोविश्लेषण से प्रेरणा मिली? ऑप्शन देखिए, घनवाद, प्रभाववाद, अभिव्यंजनावाद, अति यथार्थवाद। तो इसका राइट आंसर है आपका डी, अति यथार्थवाद को फ्रायड के मनोविश्लेषण से प्रेरणा मिली थी, ठीक है। और अति यथार्थवाद का पहला कलाकार कौन है जो बहुत ही फेमस है, कमेंट करके बताइएगा आप लोग। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कश्मीर का शालीमार बाग किसने बनवाया था? ऑप्शन देखिए, बाबर ने, हुमायूं ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने। तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, जहांगीर ने बनवाया था। कश्मीर का शालीमार बाग जो है वो जहांगीर ने बनवाया था। राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट है, भारतीय मूर्तिकला व चित्रकला नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ऑप्शन देख लीजिए, Anand Kumar Swami, W G Archer, E V Havell, Asit Kumar Haldar. तो इसमें से भारतीय मूर्तिकला और चित्रकला नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, ई वी हैवेल, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सल्वाडोर डाली का जन्म 1904 ईस्वी में कहाँ हुआ था? ऑप्शन देखिए, बार्सिलोना स्पेन में, पेरिस फ्रांस और कमडेन नगर इंग्लैंड, रोम इटली में। तो कहाँ पर हुआ था सल्वाडोर डाली का जन्म? तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, ठीक है, बार्सिलोना स्पेन में हुआ था। और सल्वाडोर डाली का जन्म कब हुआ था? 1904 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और इन्हें यथार्थवादी कलाकार का बहुत ही महान कलाकार के रूप में जाना जाता है, ठीक है। इनकी चित्र जो है पिघलती घड़िया, जलता हुआ जिराफ, ठीक है, बहुत ही फेमस चित्र है। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, नीले पोशाक वाली महिला निम्न किसका चित्र है? नीले पोशाक वाली महिला किसका चित्र है? वेकमन का, कांडिस्की का, कोकोश्का और होफर का। तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कुल्हाड़ी से कटा हुआ शीर्ष किस कलाकार का प्रसिद्ध चित्र है? हाल्स का, क्ले का, मूंग का, पिकासो का। कुल्हाड़ी से कटा हुआ शीर्ष किसका बहुत प्रसिद्ध चित्र है? इसका राइट आंसर होगा क्ले का, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से एक प्रसिद्ध मूर्तिकार है अमरनाथ सहगल, कपिल वात्स्यायन, कपिल वात्स्यायन, अवनींद्रनाथ टैगोर, असित कुमार हल्दर। तो प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन है इसमें से?
तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए, अमरनाथ सहगल, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रसिद्ध कला समीक्षक कपिला वात्स्यायन, जिन्हें भारत सरकार ने 2011 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया, कहाँ के रहने वाली हैं? तो ऑप्शन देखिए, वडोदरा, काशी, दिल्ली, कलकत्ता। तो कपिला वात्स्यायन जो है यह दिल्ली की रहने वाली हैं। तो राइट आंसर होगा आपका सी, इन्हें 2011 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, ठीक है। और यह एक महिला कलाकार हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, Indira Gandhi National Centre for the Art, Indira Kala Kendra की स्थापना कहाँ हुई थी? ऑप्शन देखिए, लखनऊ में, दिल्ली में, मुंबई में, चेन्नई में। तो कहाँ पे हुआ था Indira Gandhi National Centre for the Art, ठीक है, यानी इंदिरा कला केंद्र, दोनों आप याद कर लीजिएगा, ठीक है, एक ही नाम है। तो इसका स्थापना आपका दिल्ली में हुआ था। इसका राइट आंसर होगा आपका बी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, सतीश गुजराल के म्यूरल की रचना साम, रचना सामग्री क्या है? ऑप्शन देखिए, टाइल्स, स्टेन ग्लास, एक टेम्परा, सेरामिक। तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी, सेरामिक है, ठीक है। सतीश गुजराल के म्यूरल की जो रचना सामग्री है वह सेरामिक है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि हाल ही में सतीश गुजराल की मृत्यु हुई है, कब हुआ है, डेट आप बताइएगा, ठीक है। और यदि आपको जानकारी नहीं हो और भी जानकारी पाना चाहते हैं तो सतीश गुजराल से संबंधित हमने वीडियो बनाया है, आप उसे देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार स्पेन का नहीं है? तो ऑप्शन देखिए, पिकासो, एडवर्ड मुंक, ब्राक, डाली। तो इसमें से कौन सा कलाकार जो है स्पेन का नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका बी, ठीक है, मुंक। मुंक जो है स्पेन का नहीं। तो एडवर्ड मुंक जो थे वह नॉर्वे के महान चित्रकार थे और इनका जन्म जो है 12 दिसंबर अठारह ईस्वी को हुआ था। और मृत्यु की बात करें तो 23 जनवरी 1944 को ओस्लो नॉर्वे में हुआ था, ठीक है। और यह अभिव्यंजनावादी, प्रतीकवादी, आधुनिक कला और प्रभाववाद इनके समय विकसित हुआ था, ठीक है। और इनकी जो राष्ट्रीयता थी नॉर्वेजियाई थी, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट है कि गोथिक कला का दूसरा नाम क्या है? गोथिक कला को और किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन देखिए, टेराकोटा, बरोक, इच कला, बाइजेंटाइन कला। कमेंट करें आप लोग। चलिए इसका राइट आंसर होगा आपका सी, ठीक है। गोथिक कला को इच कला के नाम से भी जाना जाता है। तो यह प्रश्न आपका B F M F A में भी आ, पूछ सकता है, ठीक है। तो यदि आप B F M F A की तैयारी कर रहे हैं तो आप इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। और आप लोग इस वीडियो को ज़रूर शेयर करते रहें और यह वीडियो हम आपको डेली प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली इसमें आपको तीस प्रश्न ज़रूर मिलेंगे और यदि आप K V S, T G T, P G T, D S S B से संबंधित तैयारी कर रहे हैं तो आप ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें, शेयर भी करते रहें। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कंपनी शैली का निर्माण किन दो शैलियों के मिश्रण से हुआ था? मुगल व ईरानी, राजस्थानी व पहाड़ी, मुगल व पाश्चात्य, ईरानी व पाश्चात्य। तो कंपनी शैली का निर्माण किन दो शैलियों के मिश्रण से हुआ? तो इसका राइट आंसर होगा आपका सी, मुगल व पाश्चात्य शैलियों के सम्मिश्रण से कंपनी शैली का, ठीक है, उद्भव हुआ, ठीक है। और कंपनी शैली का मुख्य केंद्र कहाँ पर है, था, कहाँ पर था, कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस शहर में रूमी कलम प्रचलित थी? तो ऑप्शन देखिए, पटना, लखनऊ, कोलकाता और दिल्ली। तो रूमी कलम प्रचलित थी, बताइए। इसका राइट आंसर होगा बी, लखनऊ। नेक्स्ट देखिए, कलकत्ता ग्रुप की स्थापना कब हुई थी? तो ऑप्शन देखिए, 1943 ईस्वी में, 1967, 1949, 1958। तो कलकत्ता ग्रुप की स्थापना कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा आपका 1943 ईस्वी में हुआ था कलकत्ता ग्रुप की स्थापना, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, भारत की वह फिल्म जो 2001 में ऑस्कर की दौड़ में आखिरी पाँच तक पहुंचने में कामयाब हुई थी, मदर इंडिया, स्वदेशी, देवदास और लगान। तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी, लगान, ठीक है। और आप कमेंट करके बताइएगा कि भारत में जो है सर्वप्रथम किस फिल्म को ऑस्कर अवार्ड दिया मिला, ठीक है। तो यदि आपको नहीं मालूम है तो इससे पहले हम वीडियो ब-, बना चुके हैं, उसमें प्रश्न आया है ऑस्कर अवार्ड से संबंधित, ठीक है, तो उसे देख लीजिएगा। तो फिलहाल आप कमेंट करके बताइएगा तो किसको मिला था, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, ब्रह्मा के चार मुख किसके प्रतीक हैं? तो इसे आप लोग कमेंट करके बताइएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम आपको इसका आंसर बता देंगे, ठीक है। तो ऑप्शन देख लीजिए, चार वेदों के, चार भाइयों के, चार देवता के, चार पुष्प के। ब्रह्मा के चार मुख, ठीक है। तो यह आपके टोटल तीस प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं। तो वीडियो को शेयर करते हैं, शेयर करते रहें और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।